आपने अक्सर जमीन जायदाद के बंटवारे के बारे में तो सुना होगा, पर यह बंटवारा अनोखा है क्योंकि यहाँ किसी जमीन या जायदाद का बंटवारा नहीं बल्कि बच्चों का बंटवारा किया गया। बता दें, जहाँ एक तरफ भाई भाई की हत्या कर रहा है, बेटा बाप की हत्या कर रहा है, जमीन विवाद आपसी विवाद की वजह से घर में कलह की स्थिति बन रही है, वहीं इन पिछड़े कहे जाने वाले आदिवासियों ने समाज के सामने एक मिसाल पेश की है। यूं तो ग्रामीण आदिवासी पिछड़े वर्ग के हैं, पर इनकी सोच, इनकी समझ किसी अग्रणी व्यक्ति से बहुत ज़्यादा है। बता दें, बैतूल के छोटे से गांव ने समाज के सामने एक बड़ी नज़ीर पेश की है। यहाँ दिलों को जोड़ने वाला बंटवारा हुआ। एक आदिवासी किसान की मौत के बाद उसके तीन भाइयों ने उसकी तीन संतानों को आपस में बांट लिया। उन्होंने न केवल अनाथ बच्चों की जिम्मेदारी उठा ली, बल्कि उनकी परवरिश का जिम्मा भी ले लिया। यह सब कुछ उन्होंने समाज के सामने किया। उन्होंने भरी पंचायत में माना कि अब ये हमारे बच्चे हैं। बता दें, बैतूल के आदिवासी विकासखंड के जामुन ढाना पंचायत के ग्राम खैरा में आदिवासी चैतू इवने की पिछले साल 17 जनवरी को हार्ट अटैक से मौत हो गई थी। चैतू के चार बच्चे हैं, जिनमें एक बेटी की शादी हो चुकी है, बाकी तीन बच्चे अभी नाबालिग हैं। इनमें दो बेटियां और एक बेटा है। चैतू की मृत्यु के बाद परिवार के सामने बच्चों की परवरिश का बड़ा सवाल आ खड़ा हुआ। ऐसे में मृतक के तीन भाई साथ बैठे, परिवार से विचार विमर्श किया। तीनों ही परिवारों ने तय किया कि अब बच्चों के परवरिश की जिम्मेदारी उनकी है। ऐसे में सत्रह साल की सविता इवने, पंद्रह साल की कविता इवने और तेरह साल के राकेश को गोद लेने पर सहमति बनी। चैतू की मौत के बाद समाज की पंचायत बैठी, तीनों बच्चों को तीन भाइयों ने गोद ले लिया। जहां चाचा चैतराम ने राकेश को गोद ले लिया, वहीं करण ने कविता को और चैपा ने सविता को बेटी बनाया। खास बात यह है कि भाइयों ने अपनी संतान होने के बावजूद अपने मृत भाई के बच्चों को अपना लिया। इनमें दो लड़कियां पढ़ाई छोड़ चुकी हैं, जबकि राकेश आठवीं में पढ़ रहा है।